दोस्तों, स्टडी विथ rajesh Maurya के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो जितने भी हमारे एग्रीकल्चर के स्टूडेंट हैं उन सभी के लिए ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, और अगर जो भी स्टूडेंट बोर्ड पेपर की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए तो ये वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है। अब देखिए, हमने कृषि अभियंत्रण जो हमारा सब्जेक्ट है एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग या कृषि अभियंत्रण, इन सभी के हमने जो, जो चैप्टर हमने टिलेज या जुताई या भूपरिष्करण के बारे में हमने आप सबको पिछले lecture में बताए थे। तो पिछले lecture में हमने आप सबको एक वीडियो उपलब्ध करा दिए थे जो काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव या निश्चित उत्तरीय या अति लघु उत्तरीय। आज हम देखेंगे उसी के आगे ये हमारा सेकंड lecture रहेगा टिलेज या भू परिष्करण का। और कुछ स्टूडेंट कह रहे हैं सर न्यूमेरिकल कुछ आते हैं, तो आप सबको न्यूमेरिकल आज या कल में आप सबको हम उपलब्ध करा देंगे कल सुबह तक। तो जो महत्वपूर्ण चैप्टर उसके न्यूमेरिकल हम वीडियो के माध्यम से आप सबको व्हाइट बोर्ड पर पढ़ाकर अच्छे तरीके से बता देंगे, क्योंकि कॉपी पे न्यूमेरिकल थोड़ा बता पाना थोड़ा मुश्किल हो रहा है, इसलिए आप सबको न्यूमेरिकल नहीं बताया जा रहा। तो कल आज रात में आप सबको कल हम न्यूमेरिकल एक से दो चैप्टर के जो महत्वपूर्ण है उसको ज़रूर उपलब्ध करा देंगे। तो जितने भी स्टूडेंट हमारे इस यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं, आप हमारे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए, हमने पिछले lecture में आप सबको बता दिए थे भू परिष्करण क्या होता, क्या बता दिए थे, भू परिष्करण के बारे में बता दिए थे, और प्राइमरी क्या होता है और सेकेंडरी क्या होता है, इन सभी के बारे में यानी सेकेंडरी भू परिष्करण, प्राथमिक भू परिष्करण या भू परिष्करण क्या होता है, जुताई क्या होता है, इन सभी तो जो भी स्टूडेंट नहीं देखे हमारे वीडियो के प्ले लिस्ट में जाके वो सभी लोग देख सकते हैं। अब देखिए, ये अगर देखा जाए द्वितीय भू परिष्करण, तो द्वितीय भू परिष्करण के अंतर्गत क्या क्या आता है। अगर कोई पूछ लेता है Secondry tillage से आप क्या समझते हैं या द्वितीय भू परिष्करण क्या होता है, तो देखिए, मिट्टी पलट हलों द्वारा जुताई करने पे, यानी मिट्टी पलट या किसी भी द्वारा मिट्टी पलट हलों द्वारा जुताई करके खेत तैयार करना या बीज सैया तैयार करने से लेकर, मतलब आप कॉमन भाषा में कह सकते हैं कि बीज की बुआई से लेकर फसल की कटाई तक जो भी क्रियाएं की जाती है वो Secondry tillage या द्वितीय भू परिष्करण के अंतर्गत आती हैं। जैसे बीज सैया तैयार करने से लेकर फसल काटने तक, अब बीज सैया मतलब जैसे हमने नर्सरी तैयार कर दिया, उसको रोपाई से मतलब तैयार करने से लेकर जब तक हम फसल की कटाई करते हैं, इन सभी के बीच में जितनी भी क्रियाएं की जाती है उसे हम क्या कहते हैं, Secondry tillage या द्वितीय भू परिष्करण। एक कॉमन भाषा में आप कह सकते हैं द्वितीय भू परिष्करण क्या होता है कि फसल की यानी बीज की बुआई से लेकर, क्या बीज की बुआई से लेकर या बीज की जर्मिनेशन से लेकर फसल की कटाई तक के अंतर्गत जो भी क्रिया है तो द्वितीय। और प्राथमिक भू परिष्करण क्या होता है, फसल की कटाई के बाद से, फसलों की कटाई के बाद से मतलब खेत तक की तैयारी से लेकर फसलों की कटाई के बाद से लेकर बीज की बुआई तक जो भी क्रियाएं होती है वो प्राइमरी यानी प्राइमरी टिलेज के अंतर्गत आती हैं। अब यहाँ पर दिया है कि द्वितीय भू परिष्करण के अंतर्गत कौन कौन सी क्रियाएं आती हैं। तो देखिए, कल्टीवेटर चलाना, हैरो चलाना, हो चलाना, ये सब हमारे किसके द्वितीय भू परिष्करण के अंतर्गत आते हैं। चाहे कल्टीवेटर पाटा मतलब अगर हम कल्टीवेटर चला के निकाय गुड़ाई कर रहे हैं तो भी द्वितीय भू परिष्करण, हैरो चलाना, हो चलाना, पाटा, बेलन, सिंह पटेला आदि, खुरपी, फावड़े, कस्सी से निकाय गुड़ाई करना, स्क्रेपर या करार चलाना, पपड़ी तोड़ना, ये सभी किसके अंतर्गत? द्वितीय भू परिष्करण के अंतर्गत आती है। अब ये देखिए यहाँ पर पूछ लिया है <clears throat> जो लघु उत्तरीय प्रश्न है, इसमें मेन मेन आप सबको हम बताएंगे। अगर आप उसी तरीके लिख देंगे तो आप सबके काफ़ी नंबर मिल सकते हैं। ऋतुओं के अनुसार विभिन्न प्रकार की जुताई का वर्णन, यानी ऋतुओं के आधार पर अगर देखा जाए तो, तो ऋतुओं के आधार पर जुताई को कितने भागों में बांटा गया? तीन भागों में, यानी ऋतुओं के आधार पर जुताई को तीन भागों में बांटा गया। पहला ग्रीष्मकालीन, और दूसरा आप सबको हम बता दें वर्षाकालीन, और तीसरा आपका हो जाएगा हमारा क्या हो जाएगा शरदकालीन। तो पहले आप ये समझ लेना कि ऋतुओं के आधार पर जुताई को कितने भागों में बांटा गया है, तो तीन भागों में, ग्रीष्मकालीन, शरदकालीन और वर्षाकालीन, ठीक है। तो पहला हम देखते हैं ग्रीष्मकालीन, इसमें मेन मेन आप सबको याद रखें, हेडिंग आपको तैयार रखना है, ठीक है। तो ग्रीष्मकालीन जुताई जो होता है अप्रैल से जून तक मिट्टी पलटने वाले हलों द्वारा की जाती है। मतलब जो ग्रीष्मकालीन की जुताई की जाती है ये अप्रैल से जून तक और मिट्टी पलटने वाले हलों के द्वारा की जाती है। किसके द्वारा की जाती है? मिट्टी पलटने वाले हलों के द्वारा की जाती है, ठीक है। अब देखिए रबी की फसलों को काटकर भूमि में पलेवा करके ओट आने पर, ओट मतलब जुताई ऐसी अवस्था आ जाती है जो जुताई करने योग्य हो जाती है। तो ये सभी मतलब आप सभी ध्यान रखना, आप इतने मेन पॉइंट इसको बाकी आप अंदर और थोड़ा आप बना कर लिख सकते हैं तो बहुत अच्छा हो जाएगा। मतलब ग्रीष्मकालीन की जो जुताई अप्रैल से जून तक प्रारंभ मिट्टी पलट हलों के द्वारा की जाती है, इतना आप याद रखना, बाकी और अंदर बना के लिख सकते हैं। अब इस जुताई के लाभ क्या होते हैं, यानी ग्रीष्म ग्रीष्मकालीन जुताई के लाभ क्या होते हैं? नाइट्रिक नाइट्रीकरण की क्रिया तेज होने लगती है। नाइट्रीकरण मतलब जो हमारा एक नाइट्रोजन फिक्सेशन या जो भी है, तो नाइट्रीकरण की क्रिया तेज होने लगती है। दूसरा, भूमि की जलधारण शक्ति बन जाती है, मतलब जो जल जल अवशोषण की क्षमता होती है वो बढ़ जाती है। तीसरा, भूमि की सतह खुलने के कारण वायु व धूप संचार बढ़ जाता है। मतलब जब हम जुताई करते हैं तो भूमि की सतह वो ऊपर मतलब खुल जाती है, टूट जाती है पपड़ी, तो उसमें वायु संचार तथा धूप लगने लगता है, खरपतवार नष्ट हो जाते हैं और उसमें जो हानिकारक कीड़े मकोड़े या जो बीमारी या जीवाणु होते हैं वो भी धूप में नष्ट हो जाते हैं। मतलब अगर हम जुताई करते हैं तो जानते होंगे आप समर सीजन ग्रीष्म ऋतु में तो कीड़े मकोड़े की जुताई करेंगे, ढेला ऊपर आ जाता है, तो क्या होता है उसमें इंसेक्ट या जो बीमारियाँ धूप लगने से खत्म हो जाती है। तो आप कॉमन भाषा में जुताई के तीन विधियाँ ग्रीष्मकालीन, ठीक है, ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन। अब दूसरा आ जाता है वर्षाकालीन, या जिसे बोलता है रेनी सीजन। यह जुताई वर्षा ऋतु से, वर्षा ऋतु में जुलाई से लेकर सितंबर तक मिट्टी पलटने वाले हलों से की जाती है। मतलब वर्षाकालीन की जो जुताई की जाती है जुलाई से लेकर, मतलब रेनी सीजन में ही समझ लेना, आप लिख देना वर्षा ऋतु। अगर समर सीजन पूछ लेगा तो अप्रैल से जून मतलब ग्रीष्म ऋतु में। अब <clears throat> वर्षाकालीन तो मतलब वर्षा ऋतु में ही जुताई की जाएगी, तो जुलाई से लेकर सितंबर तक मिट्टी पलटने वाले हलों के द्वारा की जाती है, ठीक है, इतना ये। और बाकी आप सभी लोग वर्षा ऋतु में अवसर प्राप्त होने में किसानों भूमि को जोत जोत देता है, जिससे मिट्टी की जल धारण क्षमता में मतलब सुधार हो जाता है।
अब इस जुताई के लाभ क्या होते हैं आप सभी लोग पढ़ लेना कि अगर वर्षा ऋतु में जुताई कर देते तो खेतों खेतों में खरपतवार नहीं उग पाते हैं और भूमि की जलधारण क्षमता में सुधार हो जाता और घास पात जो होते हैं वो सड़ जाते हैं। सड़ अगर बारिश में जुताई करते हैं तो घास पास जो घास पूत होते हैं वो सड़ कर मिट्टी में मिल जाते हैं, जिससे उर्वरा शक्ति को बढ़ाते हैं। ये हमारे वर्षा ऋतु की जुताई के लाभ हो जाएँगे। अब शरद ऋतु शरद ऋतु मतलब स्प्रिंग से आप सब ठंडक में समझ लीजिए कि यह जुताई पंद्रह सितंबर से पंद्रह नवंबर यानी पंद्रह सितंबर से नवंबर तक की जाती है। यानी जो शरद ऋतु की जुताई की जाती है वो पंद्रह सितंबर से नवंबर तक की जाती है। और जितने भी हमारे अब कम्पिटेटिव एग्जाम की जो भी स्टूडेंट तैयारी करें वहाँ से वो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन ये सभी बन सकते हैं, ठीक है। तो शरद ऋतु की जुताई पंद्रह सितंबर से नवंबर तक की जाती है। <clears throat> इस जुताई का मुख्य उद्देश्य रबी की बुआई के लिए खेत को तैयार करना, मतलब रबी की फसलों की बुआई के लिए खेत को तैयार करना। किस जुताई का मुख्य उद्देश्य होता है? तो शरद ऋतु की जुताई का मुख्य उद्देश्य होता है। बाकी आप सभी लोग इसको, आप सभी लोग <clears throat> मेन मेन पॉइंट आप सबको बताया जा रहा है, ठीक है। इसको आप अगर दो चार बार, अगर आप सबको नहीं समझ में आता वीडियो को चार बार देखिए, उसको सुनिए और समझिए क्या उसमें कहा जा रहा है, तो आप आसानी से समझ लेंगे। अब <clears throat> जो हमारे शरद ऋतु की जुताई के लाभ क्या होते हैं? भूमि भुरभुरी हो जाती है। पहले क्या भूमि भुरभुरी हो जाती है, उसमें नमी संचित रहती है, मतलब मृदा में नमी संचित रहती है, खरपतवार नहीं हो पाते हैं और भूमि में वायु संचार बढ़ जाता है और खेत समतल हो जाते हैं। ये हमारे हो जाएंगे शरद ऋतु की जुताई के लाभ। तो जुताई कितने प्रकार के होते हैं? तीन। ग्रीष्मकालीन में कब करते हैं? अप्रैल से जून में की जाती है, ठीक है। और मिट्टी पलटने हलों के द्वारा इसके लाभ क्या हमने बता दिया। उसके बाद हमने बताया वर्षाकालीन, इसकी जुताई कब की जाती है? तो आप सभी जुलाई से सितंबर तक करते हैं मिट्टी पलटने हलों के द्वारा। इसमें क्या लाभ होते हैं तो आप सबको हमने बता दिया कि खरपतवार ये सब नहीं उग पाते हैं। उसके बाद शरदकालीन जुताई हम कब से कब तक करते हैं? तो पंद्रह सितंबर से नवंबर तक की जाती है। इसका मुख्य उद्देश्य रबी की फसलों के खेत की तैयारी करना बुआई के लिए, ठीक है। अब इस जुताई के क्या लाभ होते हैं हमने बता दिया, भूमि भुरभुरी हो जाती है, उसमें नमी संचित हो जाती है, खरपतवार नहीं उग पाते, ये सब हो जाएंगे। अब देखिए यहाँ पर ये महत्वपूर्ण क्वेश्चन है जो पूछा जा सकता है, जुताई की भूमि की भौतिक, रासायनिक तथा जैविक दशा पर क्या प्रभाव पड़ता है? Effect of ploughing on soil, मतलब जुताई का भूमि की भौतिक, रासायनिक तथा जैविक दशा पर क्या प्रभाव पड़ता है, या जुताई का भूमि पर प्रभाव अगर पूछ लेगा तो ये भी क्वेश्चन बन सकते हैं। अब देखिए यहाँ पर क्या है, भूमि पर जुताई का बहुत बड़ा प्रभाव पड़ता है, यानी बहुत प्रभाव पड़ता है। मृदा संरचना में बदलने, मृदा संरचना बदलने में हल्का महत्वपूर्ण स्थान होता है। मतलब मृदा ढालू है, ऊंची है, ये इसको समतल करने में या उसकी संरचना बदलने में हल्का बहुत प्रभाव पड़ता है। भूमि में उचित नमी होने पर ही भूमि की जुताई करने में से भूमि में सुधार होता है। मतलब अगर भूमि में उचित नमी नहीं है, अगर हम जुताई करते हैं तो वो मतलब भूमि का सुधार नहीं हो पाए, इसलिए उचित नमी होने पर ही भूमि का सुधार मतलब जुताई करना चाहिए जिससे भूमि का सुधार हो सके।
अब देखिए यहाँ पर दिया है कि जुताई के जुताई के भूमि पर निम्न प्रभाव। अब जुताई के भूमि पर क्या क्या प्रभाव पड़ते हैं, तो पहले आप ध्यान रखना फिजिकल इफेक्ट या भौतिक प्रभाव। तो अब ये हेडिंग जरूर तैयार रखना कि फिजिकल यानी भूमि के जुताई के प्रभाव क्या हुआ। तो पहला प्रभाव पड़ता है फिजिकल इफेक्ट या भौतिक प्रभाव। अब जुताई करने से भूमि की भौतिक दशा में सुधार होता। अब इसके निम्नलिखित प्रभाव, पहला मृदा भुरभुरी हो जाती है, मृदा में वायु संचार बढ़ जाता है, जलधारा, तो समझ लीजिए सब वही रहे, कोई अलग नहीं है। अगर जुताई पूछ लेगा इससे क्या प्रभाव होता है, लाभ क्या होता है, तो आप यही सब लिख सकते हैं। तो केवल हेडिंग आपको तैयार होना चाहिए, फिजिकल इफेक्ट या भौतिक प्रभाव। अब दूसरा आ जाता है रासायनिक प्रभाव। अब रासायनिक प्रभाव भी आप सभी लोग हेडिंग तैयार कर लीजिएगा। जुताई के रासायनिक प्रभाव भी भौतिक प्रभाव से जुड़े होते हैं, क्योंकि जो जुताई से खेत की मिट्टी भुरभुरी मुलायम हो जाती है और जिससे जल, वायु और ताप इसमें गर्मी का अच्छे प्रकार से संचार हो जाता है। मतलब सेम वही प्रोसेस है, कोई उसमें डिफरेंट है, सब वही है। और तीसरा आ जाता है जैविक प्रभाव, जिसे बोला जाता है बायोलॉजिकल इफेक्ट। क्या बोला जाता है? जैविक प्रभाव या बायोलॉजिकल इफेक्ट। ये क्या होता है? जुताई करने से मृदा विन्यास ठीक हो जाता है, जिससे जिसका प्रभाव जैविक क्रियाओं पर पड़ता है। मतलब जो मृदा विन्यास होते हैं, जो कण होते हैं, वो सब सही हो जाते हैं, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखना, मतलब तीन आप ध्यान रखना कि जुताई के मतलब कितने प्रभाव या मृदा के जुताई के प्रभाव कौन कौन से होते हैं, भौतिक हो जाएंगे, रासायनिक हो जाएंगे और जैविक प्रभाव होते हैं। ये हेडिंग आपको तैयार होना चाहिए। प्लस इसमें आप देख सकते हैं कि जुताई के मृदा विन्यास ठीक हो जाती है, ये सब हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए पूछा गया है प्राथमिक एवं द्वितीय भू परिष्करण में अंतर बताइए, द्वितीय भू परिष्करण के भी उद्देश्य लिखिए। अब दू-, दूसरा क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Secondry tillage या द्वितीय भू परिष्करण के उद्देश्य तथा इसके लिए प्रयोग किए जाने वाले दो यंत्रों के नाम, ठीक है। अब देखिए भू परिष्करण क्या होता है, हमने आप सबको पहले बता दिया कि बीज बोने से पहले भूमि की तैयारी करने तथा फसलों की वृद्धि के समय भूमि के खरपतवार रहित ढीला करने या उससे जितनी भी क्रियाएं, मतलब बीज की बीज को बोने से पहले खेत की तैयारी करना, उसके बाद बीज की बुआई करने के बाद जितनी भी क्रिया निकाई गुड़ाई जो भी की जाती है, फसलों की कटाई तक, ये सब क्रियाएं किसके अंतर्गत आती है, भू परिष्करण के अंतर्गत आती है सारी क्रियाएं। अब भू परिष्करण दो प्रकार के होते हैं, प्राइमरी सेकेंडरी। हमने आप सबको पहले ही बता दिया कि प्राइमरी क्या होता है और सेकेंडरी क्या होता है, ठीक है। इतना आप सबको समझ में आ गया कि प्राइमरी भू परिष्करण और सेकेंडरी भू परिष्करण क्या होता है। प्राइमरी हमने आप सबको बता दिया है कि फसल की कटाई के बाद और बीज खेत के तैयार करने तक की क्रिया बीज बुआई करने से पहले प्राइमरी और सेकेंडरी भू परिष्करण, बीज की बुआई से लेकर फसलों की कटाई तक सेकेंडरी भू परिष्करण के अंतर्गत आता है। अब देखिए अगर यही पूछ लेता प्राइमरी भू परिष्करण के रूप में हम क्या क्या प्रयोग में लाते हैं, तो प्राइमरी भू परिष्करण के रूप में हम किसका किस क्या क्या कौन कौन सा यंत्र प्रयोग में लाते हैं, आप सब लिख सकते हैं। तो प्राइमरी मोल्ड बॉल हल हो जाएगा, तवेदार हल प्रयोग में लाए जाते हैं, मतलब ये प्राइमरी भू परिष्करण। और द्वितीय भू परिष्करण देखिए कल्टीवेटर चलाना, हैरो चलाना, पपड़ी तोड़ना, पाटा लगाना, निकाय गुड़ाई करना, ये सब किसके द्वितीय भू परिष्करण के अंतर्गत आती है। देखिए, मिट्टी पलट हलों द्वारा जुताई करने के उपरांत खेत बीज सही तैयार करने से लेकर फसल काटने तक जो भी क्रिया Secondry tillage के अंतर्गत आती है। अब आप सबको प्राइमरी और सेकेंडरी भू परिष्करण क्या होता है, जुताई क्या होता है, इसके लाभ क्या होते हैं, हानियाँ क्या होती हैं, सब हमने आप सबको अच्छे तरीके से बता दिया। अगर यहाँ पर पूछ लेता है कि द्वितीय भू परिष्करण के उद्देश्य क्या है, तो आप सभी लोग हेडिंग केवल अच्छे से तैयार कर लीजिए, बाकी पढ़ लीजिएगा। ऑब्जेक्ट ऑफ Secondry tillage, देखिए द्वितीय भू परिष्करण की क्रियाएं निम्नलिखित उद्देश्यों के लिए की जाती है। अब पहला उद्देश्य आप याद रखना कि मिट्टी को विलोडन, मिट्टी का विलोडन उसमें चूड़ित करना, मतलब ठीक है कि देसी हल अथवा बक्खा द्वारा जुताई करने के बाद पटेला घुमा दिया जाता है। तो आप हेडिंग तैयार कर लीजिए, द्वितीय भू परिष्करण के उद्देश्य क्या होते हैं, तो मिट्टी का विलोडन या उसे चूर्ण करना, दूसरा नमी संरक्षण या वाष्पन की रोक, वास, वाष्पन की रोकथाम करना, तीसरा ढेले तोड़ना या मिट्टी को दबाना। ये आप सभी लोग हेडिंग जरूर अच्छे तरीके से तैयार कर लीजिएगा कि द्वितीय भू परिष्करण के क्या उद्देश्य होते हैं, ठीक है। अब हम <clears throat> आगे देखते हैं। अब ये अगला आ जाता है फसलों को ठूठ या अत्यधिक अवशेष पदार्थ काट को दबाना या विभिन्न प्रकार के खादों को मिट्टी में मिलाना, भूमि को समतल करना, बीजों बीजों को मिट्टी से ढकना, ये सब किसके द्वितीय भू परिष्करण के। द्वितीय भू परिष्करण में प्रयोग किए जाने वाले तीन यंत्र कौन कौन से, Secondry tillage में कौन कौन से यंत्र प्रयोग करती है, ये आप ध्यान रखना। मैं कार्मिक कल्टीवेटर, कानपुर कल्टीवेटर, खूंटीदार हरो या तवेदार हरो, ये Secondry tillage के रूप में प्रयोग किया, द्वितीय भू परिष्करण के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो अगर आपको न्यूमेरिकल, तो आप सबको हम कल न्यूमेरिकल के वीडियो जरूर उपलब्ध कराएंगे। तो जितने भी स्टूडेंट हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और हमारे इस यूट्यूब चैनल को लाइक और शेयर और सब्सक्राइब जरूर करिए। अब देखिए क्या होता है, ये क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। प्राकृतिक एवं कृत्रिम अवरोध परत मल्च का महत्व एवं अंतर बताइए, यानी प्राकृतिक एवं कृत्रिम अवरोध परत के महत्व एवं अंतर बताना है। अब देखिए ये क्या होता है, मृदा पलवार या अवरोध परत या सॉइल मल्च क्या होता है, क्या सॉइल मल्च, मृदा पलवार जिसे या अवरोध परत क्या होता है, सॉइल मल्च क्या होता है, ठीक है। यहाँ पर ये समझना बहुत ज़रूरी है, काफ़ी महत्वपूर्ण है कि भूमि से मृदा जल अथवा मृदा नमी की हानि को रोकने के लिए अवरोध परत का प्रयोग होता है। इससे मृदा अवरोध परत या मृदा पलवार मतलब यह होता है कि अगर ज़्यादा बारिश हो जाता है कि मृदा से, यानी भूमि से, भूमि से मृदा जल क्या होता है, भूमि से मृदा जल या मृदा की नमी को रोकने के लिए एक परत बनाया जाता है। अब परत क्या होता है, जैसे हमने फसल की, जैसे हमने खेत तैयार कर दिया, जुताई कर दिया, ठीक है, जुताई करके अच्छे से तैयार कर दिया। अब ये होता है कि अगर हम बीज एक दो दिन लेट बुआई करना है तो हम क्या करते हैं, पाटा लगा के उसको एक दबा देते हैं, मतलब एक परत बना देते हैं, पाटा मतलब हेंगा चला के उसको दबा देते, जिससे उसमें क्या होता है, नमी उसमें सुरक्षित बनी रहती। तो वही क्या होता है, एक अवरोध परत होता है।
यानी भूमि से मृदा जल अथवा मृदा नमी की हानि को रोकने के लिए जो भूमि से मृदा जल होते हैं, मृदा नमी को रोकने के लिए एक परत तैयार किया जाता है, जिसे बोला जाता है अवरोध परत या मृदा पलवार या सॉइल मल्च कहा जाता है। अब देखिए, अगर देखा जाए अवरोध परत दो प्रकार के होते हैं, मृदा अवरोध परत दो प्रकार के होते हैं। नंबर एक नेचुरल प्राकृतिक अवरोध परत हो जाएगा और दूसरा हो जाएगा कृत्रिम आर्टिफिशियल मल्च, यानी नेचुरल मल्च और दूसरा हो जाएगा आर्टिफिशियल मल्च। अब नेचुरल मल्च क्या होता है आप सबको हम बता देते हैं। देखिए, खेतों में यांत्रिक क्रियाओं द्वारा, खेतों में यांत्रिक क्रियाओं द्वारा भूमि के ऊपरी धरातल पर, यानी खेतों में यांत्रिक क्रियाओं द्वारा भूमि के ऊपरी धरातल पर मिट्टी को लगभग छः से सात सेंटीमीटर के गहरी गहराई तक बारीक भूमि बनाकर उसे परत सी बना बना यानी परत सी बनाई जाती है, जिसे प्राकृतिक अवरोध परत कहा जाता है। मतलब खेतों की यांत्रिक क्रियाओं द्वारा, किसके द्वारा, मतलब <clears throat> ये होता है कि निकाय गुड़ाई करके जो भी है, इसके द्वारा भूमि के ऊपरी धरातल पर मिट्टी को लगभग ऊपरी धरातल जो ऊपर इसका लेयर होता है उसमें छः से सात सेंटीमीटर, छः से सात सेंटीमीटर की गहराई परत बारीक से भूमि को बनाकर उसमें परत बना दी जाती है। जी, ये हमारा हो जाएगा नेचुरल मल्च। और दूसरा आ जाता है आर्टिफिशियल मल्च। क्या होता है, खेत की सतह पर पत्तियों भूस भूसा सॉरी खेत की जो सतह होती है मतलब उस उस पर क्या कहते हैं, खेत की सतह पर पत्तियां, भूसा, धान का पुआल या अन्य किसी प्रकार के जैव पदार्थ बिछा देने से भूमि में वाष्पन द्वारा भूमि की नमी की नष्ट यानी भूमि में नमी का नष्ट नहीं होता है। ये हमारा किसके अंतर्गत आता है, आर्टिफिशियल मल्च के अंतर्गत आता है। मतलब आप कॉमन भाषा में ये ध्यान रखना कि अगर पूछ लेगा कृत्रिम मल्च क्या हो, मतलब प्राकृतिक मल्च क्या होता है, तो समझ लेना वो यांत्रिक क्रियाओं द्वारा उसमें भूमि के धरातल को मिट्टी के छः से सात सेंटीमीटर गहराई से बारीक भूमि बनाकर उसमें मिट्टी को दबा देते हैं, परत सी बना देते हैं और नेचुरल हो जाएगा। आर्टिफिशियल हो जाएगा। कृत्रिम क्या होता है कि भूमि <clears throat> भूमि की सतह पर पत्तियों, भूसा, धान की पुआल आदि द्वारा किसी प्रकार से ढक देते हैं जिसमें वाष्पन की क्रिया नहीं होती है, उसे बोलते हैं हम आर्टिफिशियल मल्च कहा जाता है। तो जितने भी स्टूडेंट हमारे इस यूट्यूब चैनल को देख रहे हैं, अगर आप वीडियो आप सबको अच्छा लगा तो आप सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करिएगा। बाकी हम आप सबको कल न्यूमेरिकल ज़रूर उपलब्ध कराएंगे। आज के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट lecture में। धन्यवाद।